नमस्कार स्टूडेंट्स, आज हम एक इंपॉर्टेंट डीएनए का करेक्टर DNA Replication, डीएनए का जो द्विगुणन होता है, डुप्लीकेशन या रेप्लिकेशन कहिए, उसके बारे में बात करेंगे। और यहाँ हम जो है वो बैक्टीरियल डीएनए के रेप्लिकेशन की डिटेल स्टडी करेंगे, जो एशेरिचिया कोलाई जो है उस पर बेस्ड है ये बैक्टीरिया ई कोलाई जो है। हमारा आज का जो चैप्टर है वो उसके अकॉर्डिंग हमने DNA Replication को, प्रोकैरियोटिक DNA Replication को जो है एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। DNA Replication जो है वो डीएनए की एक इम्पॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हम मान सकते हैं। डीएनए की अपने जैसी सेम कॉपी को बना लेने की जो कैपेबिलिटी है उसको हम DNA Replication कहते हैं। मैंने आपको सेंट्रल डोगमा से पहले भी की क्लास में भी बताया है कि हमारी लाइफ का सेंट्रल डोगमा है कि डीएनए से आरएनए बनता है with the process of transcription and RNA जो है वो प्रोटीन्स में कन्वर्ट होता है with the process of translation. और आरएनए से रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा आ, कुछ स्पेशल उसमें परिस्थितियों में डीएनए भी बनता है और डीएनए अपना खुद का सेम एग्जैक्ट कॉपी बनाता है। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं DNA Replication. ये प्रोसेस कहलाता है डीएनए का द्विगुणन, डुप्लीकेशन कहते हैं, अथवा हम इसे डीएनए का रेप्लिकेशन जो है वो कहते हैं। तो आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है डीएनए का रेप्लिकेशन की डीएनए किस प्रकार जो होते हैं पुनरावृत्ति अपनी किस प्रकार से करता है और पुनरावृत्ति करके अपने जैसे के जैसा सेम जो है कंपाउंड किस तरह से बनाता है। ये एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है जो सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है कि वो अपने एग्जैक्ट डीएनए की कॉपीज़ कर लेते हैं, अपने डीएनए की एग्जैक्ट कॉपीज़ बना लेते हैं। और ये जो है बायोलॉजिकल इनहेरिटेंस का जो अनुवांशिकी है उसका भी बेसिस है, आधार है। इसके आधार पर ही अनुवांशिक लक्षण जो है वो सिमिलर अपने पेरेंट्स से बच्चों में आ पाते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि replication is the process by which synthesis of DNA is possible from parental DNA by the enzyme DNA polymerase. इसमें जो एंजाइम इसकी हेल्प करता है वो कहलाता है डीएनए पॉलीमरेज। होता क्या है कि जो न्यूक्लियोटाइड पूल है सेल में, न्यूक्लियस में फ्री न्यूक्लियोटाइड्स पाए जाते हैं जिन्हें हम न्यूक्लियोटाइड पूल कहते हैं। वहाँ से जो है मेन स्ट्रैंड के अकॉर्डिंग, मतलब जैसे उससे कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग के अकॉर्डिंग हाइड्रोजन बंड्स के द्वारा बंद कर एक नए स्ट्रैंड का निर्माण होता है with the presence of DNA polymerase. तो ये डी डी एन एम पीज जो है, डीएनए के जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं और डी एन टी पीज जो है वो जो है डीएनए पॉलीमरेज की प्रेजेंस में डी एन एम पीज बनाते हैं और साथ में इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जो है वो मुक्त होता है। ये प्रोसेस जो है वो डीएनए की पुनरावृत्ति या डीएनए का द्विगुणन कहलाता है। ये एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जो कि सेल डिवीज़न के दौरान <clears throat> होता है। सेल डिवीज़न में दो माइटोटिक सेल के बीच में इंटरफेस पाई जाती है और इस इंटरफेस को हमने जी वन एस और जी टू तीन सब फेजेस में बांटा हुआ है। तो इसमें जो एस फ़ेज़ होती है which is called synthetic phase जो इंटरफेज की एस फ़ेज़ है वहाँ पे डीएनए डुप्लीकेट होकर अपनी जैसी की जैसी सेम कॉपीज बनाता है before the cell divides through the mitosis और मियोसिस जिसके द्वारा भी डिवीज़न होना है उसके आ, जो बीच की जो फ़ेज़ है उसमें ये सेल जो है अपना मतलब डीएनए जो है ये अपने डुप्लीकेट होकर अपनी कॉपीज़ बनाता है। इसमें एक पेरेंटल स्ट्रैंड होता है, जो पेरेंटल डीएनए होता है उसको टेम्पलेट की तरह यूज़ किया जाता है और एक नया कॉम्प्लीमेंट्री डॉटर स्ट्रैंड जो है वो by using several protein elements जिसमें कई सारे एंजाइम्स हैं और साथ में आरएनए मॉलिक्यूल भी है, उनको यूज़ करते हुए डॉटर स्ट्रैंड जो है वो बनाया जाता है। इसमें डीएनए पॉलीमरेज मेन एंजाइम है जो कि इस प्रोसेस को कैटलाइज करता है। डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियो फाइव ट्राइफॉस्फेट डीएनटीपीज जो होती हैं उनको ये जोड़ता चला जाता है और एक नई ग्रोइंग चेन जो है वो डीएनए की फॉर्म करता है। इसके अलावा और कई सारे प्रोटीन्स हैं जो कि इस प्रोसेस के इनिशिएशन के लिए इंपॉर्टेंट है, बाद में कॉपिंग के लिए इंपॉर्टेंट है और प्रूफ रीडिंग कैपेबिलिटीज़ भी यहाँ पे एंजाइम्स में होती है कि अगर रेप्लिकेशन प्रोसेस के दौरान अगर कुछ गलती रह गई हो तो एक्यूरेट रेप्लिकेशन हो पाए, उसको ठीक कर लिया जाए, उसके लिए प्रूफ रीडिंग करने वाले एंजाइम्स भी पाए जाते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि एक प्रोसेस है जो कि आइडेंटिकल हेलिक्स बनाता है डीएनए की from a single strand of DNA molecule. DNA खुलता है और इसके सिंगल स्ट्रैंड को टेम्पलेट डीएनए की तरह यूज़ किया जा सकता है। ये सेल ग्रोथ के लिए ज़रूरी है, ये सेल की रिपेयरिंग के लिए ज़रूरी है और रिप्रोडक्शन के लिए, जेनेटिक जो इन्फॉर्मेशन को ले जाने के लिए भी ऑर्गेनिज्म में ये अत्यंत आवश्यक है। इसलिए DNA Replication जो है ये एक ही बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोसेस है। यहाँ आपको इस डायग्राम में दिखाई दे रहा है कि किस प्रकार से पेरेंटल डीएनए जो है वो खुला है। जो ब्लू कलर का डीएनए दिखाई दे रही है वो पेरेंटल स्ट्रैंड है और उसके साथ साथ नीचे की तरफ जो बन रही है ग्रीन कलर का नया स्ट्रैंड बन रहा है, ये जो है वो यहाँ जो डॉटर स्ट्रैंड जो फॉर्म हो रही है वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये जो है ये डॉटर स्ट्रैंड बन रही है, जबकि ये जो ब्लू वाली जो ऊपर से आ रही है that is parental strand. तो यहाँ ये खुल गया है और फिर ये अपने जैसे दो मॉलिक्यूल का निर्माण एक साथ जो है यहाँ पे चल रहा है, that is DNA replication. इसको हम DNA Replication कहते हैं। तो रेप्लिकेशन में डॉटर डीएनए जहाँ सिंथेसाइज होता है वहाँ टेम्पलेट की तरह पेरेंटल डीएनए को यूज़ किया जाता है और ट्रांसफ़र होती है इससे जेनेटिक इन्फॉर्मेशन आगे आने वाली जनरेशन्स में हाई फिडिलिटी के साथ जो पेरेंटल डीएनए है वो डॉटर डीएनए में रेप्लिकेट होकर कन्वर्ट हो जाता है। तीन पॉसिबल रेप्लिकेशन पैटर्न्स पॉसिबल हैं इसके डीएनए के। आ, ये पॉसिबल पैटर्न्स जो है वो ये तीन प्रकार के हो सकते हैं। देखिए आप यहाँ पे अगर हम सोचें कि डीएनए किस प्रकार से रेप्लिकेट होता होगा तो हमारे सामने तीन मोड जो है वो आते हैं। एक मोड आता है जैसा सेकंड वन में आपको दिखाई दे रहा है कि parental helix as it is रह गई है और एक नई हेलिक्स का जो रेड कलर से दिखाई गई है वो नई हेलिक्स का निर्माण हो रहा है। एक तरीका तो ये हो सकता है कि पेरेंटल हेलिक्स ऐसे की ऐसे रह जाए और साथ में एक नई हेलिक्स का निर्माण हो जाए।
एक तरीका ये हो सकता है कि पेरेंटल हेलिक्स खुल के दो टुकड़ों में बढ़ जाए और एक एक जो है नई हेलिक्स उसके साथ आकर मिल जाए या आकर लग जाए या नई हेलिक्स जो बन जाए। और एक तरीका ये हो सकता है कि दोनों के थोड़े थोड़े टुकड़े आ जाएँ, थोड़ा तो पुराना पुराना वाला डीएनए आ जाए, पेरेंटल डीएनए आ जाए और थोड़ा जो रेड कलर से दिखाया गया है वो नया डीएनए आके उसमें बीच बीच में मिक्स हो जाए। तो ये तीन जो है पॉसिबिलिटीज़ हमारे सामने आती है। फर्स्ट वन जिसमें कि एक पुराना और एक नया बन रहा है, ये कहलाती है सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन। बी में जो दिखाई गई है जिसमें एक पुराना डीएनए एज it is है और साथ में एक बिल्कुल नया डीएनए बना है, वो कहलाती है कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन। और जो तीसरी है जिसमें कि दोनों की मिक्सिंग है, दोनों के टुकड़े हैं, ये कहलाता है डिस्पर्सिव रेप्लिकेशन। तो इस प्रकार से पॉसिबल मेथड ये तीन प्रकार के हो सकते हैं जो कि डीएनए के रेप्लिकेशन के लिए पैटर्न जो यूज़ किए जा सकते हैं वो तीन प्रकार के हो सकते हैं। एक को हम बोलते हैं अर्ध संरक्षी विधि, सेमी कंजर्वेटिव मेथड। एक कहलाती है संरक्षिक विधि जो कहलाती है कंजर्वेटिव मेथड, और एक कहलाती है डिस्पर्सिव रेप्लिकेशन। इस प्रकार से तीन प्रकार के रेप्लिकेशन जो हैं वो पाए जाते हैं। अब इनमें से जो जब ये खोज की गई या जब ये हमें पता लगा तो उस समय जो हमारे सामने जो समझ मतलब जो एक्सपेरिमेंट्स हुए वो इस बात को प्रूव करने के लिए हुए कि इन तीनों में से सही मेथड या जो है कौन सा मेथड है जो कि सही मेथड है, अर्धसंरक्षी विधि या सेमी कंजर्वेटिव, संरक्षी विधि या कंजर्वेटिव, और या फिर परिक्षेपी विधि या डिस्पर्सिव, कौन सी वाली मेथड है जो कि रेप्लिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है या किस मेथड से रेप्लिकेशन हो रहा है। तो इसको जो है प्रूव करने में मैसेल्सन और स्टॉल के एक्सपेरिमेंट का बड़ा योगदान है। मैसेल्सन और स्टॉल दो साइंटिस्ट हुए हैं जिन्होंने इसको प्रूव किया कि जो सेमी कंजर्वेटिव मेथड है रेप्लिकेशन का, उन्नीस सौ अट्ठावन में इन्होंने अपने कुछ एक्सपेरिमेंट्स के द्वारा ये प्रूव किया कि जो अर्धसंरक्षी विधि है उसकी रेप्लिकेशन की, वो ही इसका सही मेथड है। इन्होंने क्या किया, डीएनए को एक्सट्रैक्ट किया और सेंट्रीफ्यूज किया इक्विलिब्रियम में C S C L density C S C L caesium chloride के साथ, और इन्होंने ये यहाँ पे इन्होंने मीडियम में जो है एक ओरिजिनल पेरेंटल मॉलिक्यूल लिया, लेकिन उसमें हैवी डीएनए मॉलिक्यूल लिया। मतलब इन्होंने नॉर्मल एन चौदह की जगह एन फोर्टीन की जगह इन्होंने उसका आइसोटोप एन फिफ्टीन यूज़ किया। फिर इन्होंने जो फर्स्ट जनरेशन इन्हें मिली, जैसा बी डायग्राम में आपको दिखाई दे रही है, तो उसमें एक स्ट्रैंड तो एन फिफ्टीन का था जो हैवी डीएनए वाला था, और फिर जो इन्होंने नॉर्मल मॉलिक्यूल क्योंकि यूज़ किए थे, नॉर्मल मीडियम यूज़ किया था, तो नया स्ट्रैंड आया, वो आया एन फोर्टीन वाला। फिर आगे इन्होंने जब इसकी सेकेंड जनरेशन डेवलप की तो फिर इन्होंने ये देखा कि दो जो मॉलिक्यूल बने सेकेंड जनरेशन में, जो बीच में रेड से दिखाए गए हैं, वो बिल्कुल एन फोर्टीन वाले नॉर्मल डीएनए वाले लाइट डीएनए वाले बने और दो हाइब्रिड डीएनए बने। तो इससे इन्होंने ये प्रूव करने की कोशिश की कि जो ओरिजिनल पेरेंटल मॉलिक्यूल है वो खुल गया है और मीडियम से लेके उसने जो बनाया है वो तो एन फोर्टीन का स्ट्रैंड बना है और जो ओरिजिनल पेरेंटल मॉलिक्यूल था वो एन फिफ्टीन का था। तो यहाँ पे एक एक एन फिफ्टीन का आ गया है और एक एक मीडियम से लेकर बना है जो कि एन फोर्टीन का आया है। तो इस प्रकार से इन्होंने अपने इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा इसको जो है सपोर्ट किया कि सेमी कंजर्वेटिव मोड जो है वो DNA Replication का सही मेथड है। बैक्टीरियल सेल को इन्होंने एन फिफ्टीन मीडियम में डेवलप किया, जहाँ से इसमें एक हैवी जो है नाइट्रोजन वाला आइसोटोप जो है वो डेवलप हो गया और फिर इन्होंने इसको नॉर्मल मीडियम में डेवलप किया। तो जब इन्होंने इसको नॉर्मल मीडियम में लाइट आइसोटोप नाइट्रोजन का यूज़ करते हुए फिक्स किया तो बाद में इन्होंने देखा सीडियम सीजियम क्लोराइड सोल्यूशन में इसको सस्पेंडेड डीएनए को जब स्टडी किया तो जैसा मैंने अभी आपको बताया उस तरह से इनको तीन राउंड्स में ये देखने को मिला कि फर्स्ट राउंड में ओरिजिनल डीएनए के साथ एक नया स्ट्रैंड और एक ओरिजिनल डीएनए के साथ, सेकेंड राउंड में दो नए स्ट्रैंड और एक ओरिजिनल के साथ, और उसके बाद फर्दर भी इसी तरह थर्ड राउंड में इन्होंने स्टडी की। तो ये आगे आगे जो है इन्होंने तीन जनरेशन्स तक इनके रेप्लिकेशन के राउंड्स इन्होंने देखे और ये बताया कि जो अर्धसंरक्षी विधि है वो ही डीएनए की आ, सही मेथड है। डीएनए किस प्रकार से जो है रेप्लिकेट करता है उसको एक्सप्लेन करने के लिए सही विधि जो है वो अर्धसंरक्षी विधि है। तो that means half of the parental DNA molecule is conserved in each new double helix paired with a newly synthesized complementary strand and this is called as semi conservative replication. जो आधा प्री पेरेंटल डीएनए मॉलिक्यूल है वो कंजर्व रहता है नई डबल हेलिक्स में और उसके साथ पेयर करता है एक नया सिंथेसाइज्ड कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड, और इस मेथड को हम बोलते हैं सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन। तो जो सबसे पहली चीज़ जो डीएनए के रेप्लिकेशन के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है that it is semi conservative. जो दो डबल हेलिकल फॉर्म होंगे उसमें से एक स्ट्रैंड जो है वो पेरेंटल आएगा और जो दूसरा स्ट्रैंड जो है वो जो है नया सिंथेसिस होगा। और इसको प्रूव करने के लिए हम मेसेल्सन और स्टॉल का जो एक्सपेरिमेंट है जो कि ई कोलाई कल्चर में यूज़ किया गया उसको इसके एविडेंस के रूप में हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। आज के लिए मेरे ख्याल से इतना सफिशिएंट है। नेक्स्ट क्लास में हम ये DNA Replication प्रोसेस किस प्रकार से होता है इसके बारे में बात करेंगे। Thank you.